असलाम उलाइकुम फ्रेंड्स आज हम आप लोगों को बताएंगे टोटल इस्टेशन का कोडिनेट डेटा किस तरीके से आटोकेड में इंपोर्ट किया जाता है एक्सल से बिना कोई लिस्प यूज किये देखे फ्रेंड्स ऐसे तो आटोकेड में इंपोर्ट करने का कई सारे तरीके हैं आप एक्सल के जरिये से भी कर सकते हैं एक्सल में फर्मूला लगाके या फिर आप लिस्प यूज करके भी कर सकते हैं या फिर आप एस्यार फाइल बनाके भी कर सकते हैं तो कई सारी मेथड ह आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो एक्सल में एक छोटा सा फर्मुला लगा के आप किस तरीके से आटोकेट में इंपोर्ट कर सकते हैं वो हम आपको बताएंगे बहुत ही आसान और छोटा सा फर्मुला है तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि या क्या फर्मूला लगाना है तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको टोटल इस्टेशन का डेटा एक्सल में होना चाहिए ये देखिए हमारे पास टोटल इस्टेशन का डेटा मौझूद है जिसमें से हमारा पॉइंट आईडी है इस्टिंग है नोर्टिंग लेबल कोड अब हम इस पर फर्मूला लगाएंगे अब इक्वेल दीजिए C-O-N कॉन कोटनेट का फर्मूला लगाना है इस्टिंग किलिप में किलिक कीजिए अब यहाँ पर लगाईए आप कॉमा डबल इंवालेट कॉमा कॉमा डबल इंवालेट कॉमा कॉमा नोर्टिंग में किलिक कर दीजिए अब आप एंटर कीजिए एंटर करने के बाद यह देखिए हमारा इस पर फर्मूला लग चुका है अब आप क्या कीजिए इस पर पूरा के पूरा आप जितना भी आपका डेटा है आप नीचे तक उसे खिंज दीजिए तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे हमारा 786 डेटा मौजूद है तो यह पूरा का पूरा डेटा में हमारा फर्मूला लग चुका है तो अब क्या कीजिए आप इस पूरा डेटा को सेलेक्ट कर लीजिए कंट्रोल के साथ सीप्ट दबाईए और डाउन एरो बटम को क्लिक कीजिए तो यह पूरा डेटा आपका सेलेक्ट हो जाएगा एक साथ अब इसे कंट्रोल सी दबा कर कोपी कीजिए अब आप ओटो केट को ओपेन कीजिए यह देखिए ओटो केट हमारा ओपेन हो चुका है यह हमारा उपर में फॉर्मेट है इस फॉर्मेट पे किलिक कीजिए नीचे आईए पॉइंट स्टाइल point style select कीजिए point size दीजिए ok कीजिए point select कीजिए comment बार में आकर specify ये point पे right click करके paste कर दीजिए यब हमारा data import हो चुका है अब आप escape दबाईए z enter e enter ये देखिए हमारा पूरा पूरा data आ चुका है तो देखे दोस्तों कितना आसान है ts data को autocad में import करने का तो देखे friends कितना आसान सा तरीका है excel से autocad में import करने का assalamualaikum